विरात कोली के टेस्ट टीम की कप्तानी छोड़ने के बाद BCCI को एक नए लीडर की तलाश है साउथ आफरिका दौरा खतम होने के बाद भारत को नया टेस्ट कप्तान मिल सकता है भारते टीम रविवार को साउथ आफरिका में अपना आखरी मुकाबला खेल रही है ये दौरा खतम होने के बाद टीम इंडिया को अपना नया टेस्ट कप्तान मिल सकता है विरात कोली ने साउथ आफरिका सिरीज में मिली हार के बाद टेस्ट की कप्तानी छोड़ दी थी ऐसे में अब रोहित शर्माही टेस्ट के लिए कप्तान बनने के लिए तयार है रोहित शर्माही अभी T20 और One Day फॉरमिट में कैप्तन है ऐसे में अब टेस्ट की कप्तानी भी उनके खाते में ही जाती देख रही है इंसाइड रिपोर्ट को BCCI के अधिकारी रिबताय की बिना किसी शक के रोहित शर्मा की टीम इंडिया के नए टेस्ट कप्तान होंगे साउथ आफ्रिका की सिरीज के लिए रोहित शर्मा को उक्त कप्तान बनाय गया था ऐसे में अब उनका कप्तान बनना तै था जल्द ही इसकी अधिकारी के घोशना भी कर दी जाएगी BCCI अधिकारी के मताबिक रोहित शर्मा के सामने अब वर्कलोड की बड़ी चुनौती होगी ऐसे में उनको खुद को फट रखना होगा सेलेक्टर्स भी रोहित से इस बारे में बात करेंगे बता दे कि T20 वर्ल्ड कप के बाद जब विराट कोली ने कप्तानी छोड़ी थी तब रोहित शर्मा को पहले T20 का कप्तान बनाय गया पर साउथ आफ्रिका दोरे से पहले सेलेक्टर्स ने विराट कोली से वंडे की कप्तानी वापस ले ली और फिर रोहित शर्मा को ही वंडे का भी कप्तान बना दिया गया अब जब विराज कोली खुद ही टेस्ट की कप्तानी छोड़ चुके हैं तब रोहित शर्मा ही नया टेस्ट कप्तान बढ़ने की रापर है वैसे सेलेक्टर्स के सामने अब उपकप्तान चुनने की सबसे बड़ी चुनौती होगी क्योंकि उपकप्तान ही भविश्य का कप्तान बन सकता है केल राहुल, रिशपपन्त, जस्प्रीत, बुम्रा जैसे खिलाड़े सरेस में सबसे आगे है साहुत अफ्रिकी दोरे पर भी रोहित शर्मा की गैर मौझूदगी में केल राहुल कप्तानी कर रहे हैं जबकि जस्प्रीत, बुम्रा उपकप्तान है